नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं कृषि पर्यवेक्षक की जो वैकेंसी आई उसकी तैयारी कैसे करें और उसके अंदर जो जो सब्जेक्ट हैं, किस सब्जेक्ट को आप कितना समय दें, कौन सी बुक पढ़ें, कोचिंग आपको करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए और रोज़ाना आप कितने घंटे पढ़ाई करो जिससे आपका सिलेक्शन है वो श्योर हो जाए। इन सभी बिंदुओं पर हम आज के इस वीडियो के अंदर चर्चा करेंगे। तो मैं आशा करता हूं कि सारे आप अंत तक जुड़े रहेंगे, वीडियो को अंत तक जरूर देखें, आपको संपूर्ण जानकारी दी जाएगी। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारा YouTube channel subscribe नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। सबसे पहले थोड़ा सा आपको सामान्य जानकारी देता हूं जो आपको पता भी चल गई होगी कि फॉर्म है वो कब से शुरू होंगे, तो 15 जुलाई से यानी कि इसके फॉर्म आप अप्लाई कर सकते हो और 13 अगस्त है रात के 12 बजे से पहले पहले आप अप्लाई कर सकते हो। एग्जाम डेट की बात करें तो आप सभी को पता है 21 अक्टूबर है और आपके पास अब मात्र दिन बचे हुए हैं 100। आज यानी कि आज से लेकर क्या है मात्र आपके पास 100 दिन है और 100 दिनों में आपको अच्छे से तैयारी करनी है जिससे आपका सिलेक्शन है वो श्योर हो जाए। तो वही हम इस वीडियो के अंदर जानने की कोशिश करेंगे कि आपका सिलेक्शन है वो 100 दिनों के अंदर कैसा कंप्लीट होगा, कैसे आप सिलेक्शन ले सकते हो मात्र 100 दिनों में। चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले बात करें किस सब्जेक्ट को कितना समय देना चाहिए, तो आपके अगर बात करूं इसके अंदर 5 सब्जेक्ट है। एग्रोनॉमी की अगर बात करूं तो इसके 20 क्वेश्चन आने वाले हैं मेरे दोस्तों और 20 क्वेश्चन है उनका 60 नंबरों का योगदान रहेगा। हॉर्टिकल्चर की बात करूं इसके भी 20 क्वेश्चन है और 60 नंबर के आएंगे। वहीं अगर बात करें एनिमल हस्बेंड्री की तो इसके भी 20 क्वेश्चन आएंगे 60 नंबर के, यानी एग्रीकल्चर टोटल आपके 180 नंबरों की आनी है दोस्तों। वहीं बात करें जीके की, तो जीके की अगर बात करें तो ये 75 नंबर के आएंगे, ठीक है, 25 क्वेश्चन आने वाले हैं। हिंदी की बात करूं तो दोस्तों ये 45 नंबर का योगदान रहेगा। ये तो है नंबरों का, ये आपको पता है 300 नंबरों का एग्जाम होने वाला है, जिसमें से 180 नंबर आपके एग्रीकल्चर से, 75 जीके से और 45 क्या है हिंदी से है। अब आप बात करते हैं कि इनमें किस पे फोकस कितना देना चाहिए, तो उसको बता देता हूँ। एग्रोनॉमी आपको डेली कम से कम 2 घंटे पढ़नी होगी। एग्रोनॉमी को आपको यानी कि 2 घंटे डेली टाइम देना होगा। इसको आप 2 तरीके से डिवाइड कर सकते हो मेरे दोस्तों। 1 घंटे आपको क्या पढ़ना है, जितनी क्रॉप है टोटल आपके क्या है सिलेबस के अंदर 31 क्रॉप्स है दोस्तों, 31 31 क्रॉप है, तो प्रत्येक क्रॉप को यानी कि आपको एक क्रॉप को एक दिन में कंप्लीट करना है। उसके अलावा जो यानी कि बेसिक एग्रोनॉमी या बेसिक एग्रीकल्चर है उसको 1 घंटे अलग से पढ़ना है। इस तरीके से आप एग्रोनॉमी को 2 घंटे डेली पढ़ लीजिए। उसके बाद में अगर बात करें हॉर्टिकल्चर, हॉर्टिकल्चर है, इसको आप क्या है लगभग एक घंटे पढ़ोगे तो भी आसानी से कवर कर सकते हो, इसमें ज़्यादा यह नहीं है। तो यानी कि हॉर्टिकल्चर को आप एक घंटे डेली पढ़ लीजिए। उसके बाद में अगर बात करें एनिमल हस्बेंड्री, तो इसको भी लगभग एक घंटे पढ़ोगे तो आराम से आपका सिलेबस है वो कवर हो जाएगा। जीके की बात करूँ तो जीके के अंदर भी तीन पार्ट है, हिस्ट्री है, कल्चर है और जियोग्राफी है। तो इसमें यानी कि जियोग्राफी है उसका सिलेबस छोटा था स्टार्टिंग के अंदर, यानी कि जैसे आप अभी तैयारी शुरू कर रहे हो तो पाँच से सात दिनों के अंदर ही जियोग्राफी के सिलेबस को आप एक बार पढ़ लीजिए, या आप सैटरडे संडे को पढ़ सकते हो आप, ठीक है। यानी कि वीक के अंदर जियोग्राफी को दो दिन पढ़ लीजिए, बाकी आपको हिस्ट्री और कल्चर है वो अच्छे तरीके से पढ़ना है, परंतु डेली दो घंटे आपको जीके जरूर पढ़नी है। सिलेबस के अनुसार पढ़िए, जो सिलेबस के अनुसार जो टॉपिक दिए हुए हैं उन्हीं को पढ़ना है आपको। वहीं हिंदी की बात करूँ दोस्तों तो इसको आपको एक घंटे डेली पढ़ना है। तो यानी कि टोटल अगर बात करूँ दोस्तों तो ये सात घंटे होते हैं, और सात घंटे के बाद में आपको शाम को सोने से पहले एक घंटे इन सभी को रिवीजन करना है, जो आपने पढ़ा है एक बार आपको दिमाग में लेके आना है। क्योंकि हम क्या है खाना खाते हैं तो उसको पचाने की आवश्यकता होती है, वैसे हमने जो पढ़ा है उसका पाचन करने की आवश्यकता होती है, तो उसका एक घंटे आपको रिवीजन जरूर करना है। इसलिए अगर आप क्या है डेली सात से आठ घंटे पढ़ाई करोगे तो आपका सिलेक्शन श्योर हो जाएगा, जिस प्रकार मैंने आपको बताया इस तरीके से पढ़ना है। अब बात कर लेते हैं कौन सी बुक्स पढ़ें आप। तो अगर बात करें दोस्तों यहाँ पर कृषि विज्ञान, हिंदी और जीके तीनों की मैं बुक्स की बात करने वाला हूँ। कृषि विज्ञान की बात करूँ तो इसके अंदर क्या है इलेवंथ और ट्वेल्थ इन दोनों की बुक्स पढ़ सकते हो आप, ठीक है। उसके अलावा कोई भी एक कृषि पर्यवेक्षक की गाइड पढ़ सकते हो। इसके अलावा इलेवंथ और ट्वेल्थ के बेस पर हमने क्या है नोट्स तैयार किए हुए हैं, अगर वो परचेज करना चाहे तो वो भी आप परचेज कर सकते हो, आगे मैं बता दूंगा कैसे। उसके अलावा अगर बात करें दोस्तों हिंदी की, हिंदी के अंदर आप क्या है कक्षा नौ से बारह की हिंदी व्याकरण नाम से एक बुक आती है, वो खरीद लीजिए। यानी कि कक्षा नौ से बारह हिंदी व्याकरण नाम से बुक आती है, उसको पूरा नहीं पढ़ना है, जो आपके सिलेबस में ग्यारह टॉपिक दिए हुए हैं केवल वही पढ़ने हैं, उसके अलावा कुछ पढ़ने की आवश्यकता नहीं है आपको। हाँ, वर्णमाला को थोड़ा सा ऐड करके पढ़ लीजिए, जिससे आपको संधि है वो चीज़ें आपको आसानी से समझ में आ जाएगी। उसके अलावा एक्स्ट्रा आपको पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, यानी कि जो आपके ग्यारह टॉपिक सिलेबस में दिए गए हैं वही पढ़ने हैं आपको। जीके की बात करूँ तो जीके के अंदर मैं आपको एक बुक सजेशन करना चाहूँगा, राजस्थान अध्ययन के नाम से एक बुक आती है, राजस्थान अध्ययन, आपको फ्लिपकार्ट अमेजन पे भी मिल जाएगी राजस्थान अध्ययन, इसके राइटर है राकेश जांगिड़। तो ये बुक आप परचेज कर सकते हो दोस्तों। तो ये बुक्स है, ये आप पढ़ोगे तो आसानी से आपका सिलेक्शन हो जाएगा। ये जो आपके नोट्स के बारे में बता रहा था दोस्तों, जो यानी कि नोट्स है हमारे पूरे एनसीईआरटी बुक है जो इलेवंथ और ट्वेल्थ उनके आधार पर तैयार किया गया है इनको। इलेवंथ और ट्वेल्थ की बुक है उनके अनुसार यानी कि जो फसलों की बीज दर है, जो वेराइटियाँ हैं मुख्य, वो उनके क्रॉस, प्रवर्धन की विधियां जैसे हॉर्टिकल्चर के अंदर बात करें तो वो सारी चीज़ें क्या है, केवल एनसीईआरटी के आधार पर ही इसमें लिखी गई है इन नोट्सों में। तो इनको आप परचेज कर सकते हो। हमारे जो नंबर स्क्रीन पे आपको दिखाई दे रहे हैं इन पे आप संपर्क कर सकते हो 8440811208 पर। अपना नाम लिखकर हमें भेज दीजिए, पूरा एड्रेस भेज दीजिए, हम इस पर आप, और इसकी कीमत अभी मात्र यानी कि पंद्रह जुलाई तक, पंद्रह जुलाई तक इसकी कीमत है वो मात्र नौ सौ निन्यानवे रुपये रहने वाली है। आगे बढ़ लेते हैं अपने दोस्तों। अब आप कईयों के दिमाग में ये चल रहा है कि हमें कोचिंग करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, कोचिंग करें या नहीं करें। देखो, अगर आपने क्या है पहली बार तैयारी कर रहे हो तो आपको कोचिंग अवश्य करनी चाहिए। कोचिंग से आपका एक शेड्यूल बन जाता है, डेली का रूटीन बन जाता है, उसके आधार पर आपको कोचिंग करनी चाहिए। परंतु आपने पहले कभी कोचिंग ली हुई है तो आपको ज़्यादा कोचिंग करने की आवश्यकता नहीं है, आपको सेल्फ स्टडी करनी चाहिए। लाइब्रेरी ज्वाइन कर लीजिए और डेली यानी कि लाइब्रेरी के अंदर एक रूटीन बना लीजिए, उस हिसाब से तैयारी करते रहिए तो आपका सिलेक्शन है वो कोई नहीं रोक पाएगा मेरे दोस्तों। अब कईयों के दिमाग में ये भी रहता है कि टेस्ट सीरीज ज्वाइन करें या नहीं करें। अब आपने चाहे पहले कहीं से भी कोचिंग ली हो चाहे नहीं ली हो, ठीक है, आप सेल्फ स्टडी तैयारी कर रहे हो चाहे आप क्या है किसी ने कोचिंग ज्वाइन कर रही हो, परंतु आपको टेस्ट सीरीज है वो आपसे ज्वाइन करनी है, ठीक है। टेस्ट सीरीज आपको सौ परसेंट ज्वाइन करनी है। इसमें आपको यानी कि डेली का कम से कम एक टेस्ट तो देना ही देना है। डेली आपको क्या है एक टेस्ट जरूर देना है, चाहे आप किसी भी ऐप पे दीजिए या ऑफलाइन दीजिए, कैसे भी दीजिए, परंतु आपको टेस्ट सीरीज है वो आपसे ज्वाइन करनी है। जितने ज़्यादा यानी कि ऑब्जेक्टिव आप क्वेश्चन करोगे, जो गलतियां हैं वो एग्जाम से पहले कर लीजिए, एग्जाम वाले दिन गलतियां नहीं होनी चाहिए मेरे दोस्तों, ठीक है। इसके लिए हमने एक एनसीईआरटी टेस्ट सीरीज बनाई है मात्र निन्यानवे रुपये के अंदर, जिसमें एनसीईआरटी के सारे जो यानी कि टॉपिक वाइज जो एनसीईआरटी इलेवंथ और ट्वेल्थ के जो लेसन है उनके अनुसार हमने क्या है उनके पेपर बनाए हैं। जैसे यानी कि किसी लेसन के अंदर बात करूं तो पचास क्वेश्चन है, किसी में तीस है, क्योंकि कुछ लेसन है वो बिल्कुल छोटे छोटे हैं, तो उसके आधार पर हमने टेस्ट सीरीज बनाई। वो भी ज्वाइन कर सकते हो, किसी भी कोचिंग की कर सकते हो, उसमें कोई है नहीं कि हमारे वाले भी ज्वाइन करो, परंतु आपको टेस्ट सीरीज जरूर ज्वाइन करनी है। तो ये दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा, अब ये तो हम पहले बता चुके हैं रोजाना कितने घंटे पढ़ाई करनी है, सात से आठ घंटे कम से कम आपको पढ़ाई करनी होगी, ठीक है। वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।